शिब बाबा याद है ना? हम कहां तक उनकी श्रीमत पर चलते हैं तुम यहां आये हो बाब से हेल्थ, वेल्थ, हैपिनेस का वर्षा लेने इस समय तुम बच्चों को बाब से संपत्ति यादी सब कुछ मिल जाता है इसलिए कुछ भी मांगने की दरकार नहीं क्योंकि यह है पढ़ाई और पढ़ाई मे कभी मांगना नहीं होता जितना जो पढ़ेंगे उतना पद पाएंगे हां इसमें पवित्रता भी जरूर चाहिए फिर बाब नहीं कहा मैं तो हूँ ही एवर शक्ति मान गोल्डन एजड मुझ से शक्ति लेने वाले तुम हो शिव की सेना अभी बाब की याद से तुमको इत इतनी ताकत मिलती हैं जिससे तुम रावन पर जीत पाते हो और बंदर से मंदिर लायक बन जाते हो यहां कोई गुण ना होने के कारण दुनिया में सब पर राहु की दशा बैठी हुई हैं इसलिए बाब कहते हैं देदान तो छूटे ग्रहन देहे सहित देह के सभी धर्मो को छोड़ पवित्र बनो और लास्ट में बाबा ने कहा यह कभी नहीं कहना चाहिए कि हम बाब को भूल जाते हैं अगर पतित पावन को ही भूल जाएंगे तो तुम पावन कैसे बनेंगे जितना जो याद करेंगे उतना आत्मा की कट निकलती जाएगी खुशी का पारा च शिश भी होती रहेगी और अब सुनते हैं महवाक्यों को विस्तार से मुरली का सार मीठे बच्चे तुम आए हो बाप से हेल्थ वेल्थ हैपिनेस का वर्सा लेने इश्वर ये मत पर चलने से ही बाप का वर्सा मिलता है प्रश्न बाप ने सभी बच्चों को विकल्प जीत बनने की युक्ति कौन सी बताई हैं। उत्तर विकल्प जीत बनने के लिए अपने को आत्म समझ भाई भाई की द्रिष्टी से देखो। शरीर को देखने से विकल्प आते हैं। इसलिए ब्रिकुटी में आत्मा भाई को देखो। पावन बनना हैं तो यह द्रिष्टी पक्की रखो। निरंतर पतित पावन बाप को याद करो। याद सही कट निकलती जाएगी। खुशी का पारा चड़ेगा और विकल्पों पर विजे प्राप्त कर लेंगे। ओम शांती। शिव भगवानु वाच है तो जरूर शरीर होगा तब तो वाच होगा। बोलने के लिए मुख जरूर चाहिए। तो सुनने वालों को भी कान जरूर चाहिए। आत्मा को कान मुख चाहिए। अभी तुम बच्चों को इश्वरिय मत मिल रही है जिसको राम मत कहा जाता है। दूसरे फिर हैं रावन मत पर इश्वरिय मत और आसुरी मत इश्वरिय मत आधा कल्प चलती है। बाप इश्वर मत देकर तुमको देवता बना देते हैं। फिर सत्युग त्रेता में वही मत चलती है। वहाँ जनम भी थोड़े हैं क्योंकि योगी लोग हैं। और दुआपर कली योग में हैं रावन मत। यहाँ जनम भी बहुत हैं क्योंकि भोगी लोग हैं। इसलिए आयू भी कम होती हैं। बहुत संप्रदाय हो जाती हैं और बहुत दुखी होते हैं। राम मत वले फिर रावन मत से मिल जाते हैं। तो सारी दुनिया की रावन मत हो जाती हैं। फिर बाप आकर सबको राम मत देते हैं। सत्यूग में है राम मत इश्वरिय मत, उसको कहा जाता है स्वर्ग। इश्वरिय मत मिलने से स्वर्ग की सापना हो जाती है आधा कल्प के लिए। वह जब पूरी होती है तो रावन राज्य होता है। उसको कहा जाता है आसुरी मत अब अपने से पूछो हम आसुरी मत से क्या करते थें इश्वरिय मत से क्या कर रहे हैं आगे जैसे कि नर्कवासी थे फिर स्वर्कवासी बनते हैं शिवाले में सत्युग त्रेता को शिवाले कहा जाता है, जिस नाम से सापना होती है, तो जरूर उनका नाम भी रखेंगे, तो वह है शिवाले, जहां देवता रहते हैं, रचियता बाप ही तुमको यह बातें समझा रहे हैं, क्या रच्ते हैं, वह भी तुम बच्चे समझ से हूँ, सारी इस समय उनको बुलाती है हे पतित पावन वहे लिब्रेटर रावन के राज्य से दुख से छुडाने वाले अभी तुमको सुख का मालूम पड़ा है तब इसको दुख समझ से हो नहीं तो कई इसको दुख थोड़े ही समझ से हैं जैसे बाप नौलेज़फुल है मनुष्य सृष्टी का बीज रूप है तुम भी नौलेज़फुल बनते हो बीज में जाड की नौलेज होती है ना प्रन्तु वहे है जड़ अगर चेतन्य होता तो बता देता तुम चेतन्य जाड के हो इसलिए जाड को भी जानते हो बाप को कहा जाता है मनुष्य सृष्टी का इस जाड की उत्पत्ती और पालना कैसे होती है ये कोई नहीं जानते ऐसे नहीं नया जाड उत्पन्न होता है ये भी बाप ने समझाया है पुराने जाड वले मनुष्य बुलाते हैं कि आकर रावन से लिब्रेट करो क्योंकि इस सम्य रावन राज्य है मनुष्य तो नरचियता को नरचना को जानते खुद बाप बतला रहे हैं मैं एक ही बार हेविन बनाता हूँ हेविन के बाद फिर हेल बनता है रावन के आने से फिर वाम मार्ग में चले जाते हैं सत्युग में health, wealth, happiness सब है, तुम यहां आए हो बाप से वर्षा लेने, health, wealth, happiness का, क्योंकि स्वर्ग में कभी दुख होता नहीं, तुम्हारी दिल में हैं कि हम कल्प कल्प पुरुशोत्तम संगम युग में पुरुशार्थ करते हैं, नाम ही कैसा अच्छा है, और कोई युग को पुरुशोत्तम थोड़े ही कहते हैं, उनमें तो सीड़ी नीचे उतरते जाते हैं, बाप को बुलाते भी हैं, समर्पन भी करते हैं, लेकिन यह मालूम नहीं रहता कि बाप कब आएगा, पुकारते तो हैं, ओ गौड फादर लिबरेट करो, गाइड बनो, लिबरेटर बनेंगे तो जरूर आना पड़े, फिर गाइड बन ले जाना पड़े, बाप बच्चों को बहुत दिनों के बाद देखते हैं, तो बड़ा खुश होते हैं, वह है हद का बाप, यह है बेहद का बाप, बाबा क्रियेटर है, रच करके फिर उनकी पालना भी करते हैं, पुनर जनम तो लेना पड़ता है, किसको दस, किसको बारह बच्चे होते हैं, परन्तु वो सब हैं हद के सुख, जो काग विष्टा समान है, तमो प्रधान बन जाते हैं, तमो प्रधान में सुख ब बहुत सुक होता है, सतो प्रधान बनने की युक्ती बाप आकर बताते हैं, बाप को Almighty Authority कहा जाता है, मनुष्य समझ से है, God Almighty Authority है, तो जो चाहे सो कर सकते हैं, मरे को जिन्दा कर सकते हैं, एक बार कोई ने लिखा, अगर आप भगवान है, तो मखी को जिन्दा कर दिखाओ, ऐस से धेर प्रशन पूछते हैं, तुमको बाप ताकत देते हैं, जिससे तुम रावन पर जीत पाते हो, बंदर से मंदिर लायक बनते हो, उन्होंने फिर क्या-क्या बना दिया है, वास्तों में तुम सब सीताएं, भक्तियां हो, तुम सब को रावन से छुडाया है, रावन द रामाते हैं रावन की जेल से छुडाने। रावन दस्सिरवला बनाते हैं। उनको बीस भुजायें दिखाई हैं। बाप ने समझाया है कि पांच विकार पुरुष में और पांच विकार इस्त्री में उनको कहते हैं रावन राजे वो पांच विकारों रूपी माया का राजे ऐसे नहीं कहेंगे इनके पास बहुत माया है माया का नशा चड़ा हुआ है नहीं धन को माया नहीं कहेंगे धन को स संपत्ति कहा जाता है तुम बच्चों को संपत्ति यादी बहुत मिलती है तुमको कुछ भी मांगने की दरकार नहीं क्योंकि यह तो पढ़ाई है पढ़ाई में मांगना होता है क्या टीचर जो पढ़ाएंगे वे स्टूडेंट पढ़ेंगे जितना जो पढ़ेंगे उतना मांगने की बात नहीं, इसमें पवित्रता भी चाहिए, एक अक्षर की भी वेल्यू देखो कितनी है, पदमा पदम, बाप को पहचानो याद करो, बाप ने पहचान दी है, जैसे आत्मा बिंदी है, वैसे मैं भी आत्मा बिंदी हूँ, वैं तो एवर पवित्र है, शान्ती, ज्यान, पवित्रता का सागर है, एक की ही महिमा है, सबका पोजिशन अपना अपना होता है, नाटक भी बनाया है, कन कन में भगवान, जिनोंने नाटक देखा होगा, वैं जानते हूँगे, जो महवीर बच्चे हैं, उनको तो बाबा कहते हैं, तुम भल कहां भी जाओ, सिर राम राज्य स्थापन कर, रावन राज्य को खलास कर देते हो, यह है बेहद की बात, वह कहानिया हद की बना दी हैं, तुम हो शिव शक्ती सेना, शिव ओल्माइटी है ना, शिव की शक्ती लेने वाले, शिव की सेना तुम हो, उन्होंने फिर शिव सेना नाम रखा है, शिव की तो सभी संतान है, सारी दुनिया की आत्माएं उनकी संतान है शिव से तुमको शक्ती मिलती है, शिव बाबा तुमको ग्यान सिखाते है जिससे तुमको इतनी शक्ती मिलती है, जो आधा कल्प सारे विश्व पर राज्ये करते हो तुम्हारी यह है योग बल की शक्ती और उनों की है बाहु बल की भारत का प्राचीन राजियोग गाया हुआ है चाहते भी हैं भारत का प्राचीन योग सीखें जिससे पैराडाइस सापन हुआ था कहते भी हैं क्राइस्ट से इतने वर्ष पहले पैराडाइस था वह कैसे बना योग से तुम हो प्रवरिती मार्ग वाले सन्यासी वह घरबार छोड जंगल में चले जाते हैं ड्रामा नुसार हरे एक को पार्ट मिला हुआ है इतनी छोटी सी बिंदी में कितना पार्ट है इसको कुदरत ही कहेंगे बाप तो एवर शक्ति मान गोर्डन एजड है अभी तुम उनसे शक्ति लेते हो यह भी ड्रामा बना हुआ है ऐसे नहीं कि हजारों सुरियों से तेजों में हैं वह तो जो जिसका भाव बैठता है तो उस भावना से देखते हैं आखे लाल-लाल हो जाती हैं बस करो हम नहीं सहन कर सकते बाप कहते हैं वो सब भक्ति मार आग के संसकार है यह तो नौलेज है इसमें पढ़ना है बाप टीचर भी है पढ़ा रहे हैं हमको कहते हैं तुमको तमो प्रधान से सतो प्रधान बनना है बाब नहीं समझाया है मनुष्यों को पता नहीं है कि यह किस ने कहा पहले बंदर का चित्र बनाते थे अभी मनुष्यों का बनाते हैं बाबा ने भी नलिनी बच्ची का बनाया था मनुष्यों को भक्ती का नशा कितना है भक्ती का राज्य है न अभी होता है ज्यान का राज्य फर्क हो जाता है बच्चे जानते हैं बरोबर ज्यान से बहुत सुख होता है फिर भक्ती से सीड़ी नीचे उतरते हैं हम पहले सत्युग में जाते हैं फिर जू मिसल नीचे उतरते हैं 1250 वर्ष में दो कला कम होती है चंद्रमा का मिसाल है चंद्रमा को ग्रहन लगता है कलाईं कम होने लगती है फिर धीरे-धीरे कलाईं बढ़ती है तो 16 कला होता है वह है अल्प काल की बात यह तो है बेहद की बात इस समय सभी पर राहू का ग्रहन है उच्च ते उच्च है ब्रिस्पती की दशा नीचे में नीची है राहू की दशा एकदम देवाला निकाल देते हैं ब्रिस्पती की दशा से हम चड़ते हैं वह बेहद के बाप को जानते नहीं है अब राहु की दशा तो सब पर बरोबर है यह तुम जानते हूँ और कोई नहीं जानते राहु की दशा ही इंसॉल्वेंट बनाती है ब्रस्पती की दशा से सॉल्वेंट बनते है भारत कितना सॉल्वेंट था एक ही भारत था सत्युग में राम राजे पवित्र राजे होता है जिसकी महिमा होती है आप पवित्र राजे वाले गाते हैं मुझे निर्गुण हारे में कोई गुण नाही आपे ही तरस्परोई ऐसी संसाई भी बनाई है निर्गुण संसा अरे ये तो सारी दुनिया निर्गुण संसा है ए एक की बात थोड़े ही है, बच्चे को हमेशा महात्म कहा जाता है, तुम फिर कहते हो कोई गुण नहीं, ये तो सारी दुनिया हैं, जिनमें कोई गुण ना होने कारण राहु की दशा बैठी है, अब बाप कहते हैं, दे दान तो छूटे ग्रहन, अब जाना तो सब को है ना, देहे सहित देह के सभी धर्मों को छोड़ो, अपने को आत्मा निष्चे करो, तुमको अब वापिस जाना है, पवित्र ना होने के कारण वापिस कोई जाना सके, अब बाप पवित्र होने की युक्ती बताते हैं, बेहद के बाप को याद करो, कई कहते हैं बाबा हम भूल जाते हैं, बाप कहते हैं मीठे बच्चों, पतित पावन बाप को तुम भूल जाएंगे, तो पावन कैसे बनेंगे, विचार करो कि यह क्या कहते हो, जानवर भी कभी ऐसे नहीं कहेंगे, कि हम बाप को भूल जाते हैं, तुम क्या कहते हो, मैं बाप साकार में आए तब तो पढ़ाई अभी बाप ने इसमें प्रवेश किया है यह है बाप दादा दोनों की आत्मा इस ब्रिकुटी के बीच में है तुम कहते हो बाप दादा तो जरूर दोनों आत्माई होंगी श्वबाबा और ब्रह्मा की आत्मा तुम सब बने हो हम भाई भाई हैं फिर प्रजा पिता ब्रह्मा दवरा हम भाई बहन बनते हैं यह याद पक की चाहिए प्रंतु पाब देखते हैं कि बहन भाई में भी नाम रूप की कशिश होती है बहुतों को विकल पाते हैं अच्छा शरीर देखकर विकल पाते हैं अब बाप कहते हैं समझ भाई भाई की दृष्टी से देखो आत्मे सब ब्रदर्स हैं ब्रदर्स हैं तो बाप जरूर चाहिए सबका एक बाप है सभी बाप को याद करते हैं अभी बाप कहते हैं सतो प्रधान बनना है तो मामेकम याद करू जितना याद करेंगे तो कट निकलती जाएगी प्रशिश होती रहेगी नंबरवार पुरुशार्थनुसार अच्छा मीठे मीठे सिकिलधे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्णिंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्से रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दाद को नमस्ते नमस्ते गुड मॉर्णिंग धार्णा के लिए मुख्य सार पहली पुइंट पढ़ाई पर पूरा ध्यान देकर स्विम को संपत्तिवान बनाना है कुछ भी मांगना नहीं है एक बाप की याद और पवित्रता की धार्णा से पदमा पदम पती बनना है राहू के ग सी नॉइविल जिन बातों से सीड़ी नीचे उतरे निर्गुन बने उन्हें बुद्धी से भूल जाना है वर्दान पहले आपके मंत्र दवारा सर्व का स्वमान प्राप्त करने वाले निर्मान सो महान भव यही महा मंत्र सदा याद रहे कि निर्मान ही सर्व महान है पहले आप करना ही सर्व से स्वमान प्राप्त करने का आधार है महान बनने का यह मंत्र वर्दान रूप में सदा याद रखना वर्दानों से ही पलते उड़ते मंजिल पर पहुँचना मेहनत तब करते हो जब वर्दानों को कारे में नहीं लगाते अगर वर्दानों से पलते रहो वर्दानों को कारे में लगाते रहो तो मेहनत समाप्त हो जाएगी सदा सफलता और संतुष्टता का अनुभव करते रहेंगे स्लोगन सूरत दवारा सेवा करने के लिए अपना मुस्कुराता हुआ रमनीक और गंभीर स्वरूप इमर्ज करो अच्छा ओम शान्ती आज बाबा एक ओफर दे रहे हैं जो हर एक ब्रामन के लिए बड़े काम की है वह विशे सोगात क्या है जानने के लिए सुनते हैं आज का अव्यक्त ज्यानमोती